जय श्री राम मित्रों, आज इस वीडियो में आप जानेंगे ज्येष्ठ पूर्णिमा 2024 के बारे में। इसमें आप जानेंगे कि कब है ज्येष्ठ पूर्णिमा, ज्येष्ठ पूर्णिमा क्या है, ज्येष्ठ पूर्णिमा की कथा, ज्येष्ठ पूर्णिमा का महत्व, दिन, तिथि, शुभ मुहूर्त और साथ ही जानेंगे धन प्राप्ति, सुख सौभाग्य, यश और कीर्ति में वृद्धि के लिए कुछ खास और विशेष उपायों के बारे में। ज्येष्ठ पूर्णिमा सबसे महत्वपूर्ण हिंदू त्योहारों में से एक है और सभी विवाहित महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र और परिवार में सुख शांति लाने के लिए इस दिन उपवास रखती है। हम जानते हैं कि जब बात अपने परिवार की आती है तो एक महिला कितनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। ज्येष्ठ पूर्णिमा को मनाने के लिए विशेष दिनों में से एक है, क्योंकि यह वह दिन है जब पौराणिक कथा के अनुसार सावित्री ने अपने प्रिय पति सत्यवान का जीवन वापस पाया था। और ऐसा कहा जाता है कि महिलाएं इस दिन व्रत रखती है ताकि उनके पति लंबे स्वास्थ्य और खुशहाल जीवन जी सके। सभी लोग अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग तरीके से त्योहार मनाते हैं, लेकिन सभी लोगों के इरादे एक ही होते हैं। आइए जानते हैं ज्येष्ठ पूर्णिमा की कथा और उसके महत्व के बारे में। Jyeshtha purnima vrat katha एक ऐसी महिला के बारे में है जिसने यमराज से अपने पति के प्राण वापस मांगे थे। हो सकता है कि आपने जीवन में कभी न कभी यह कथा सुना हो। सावित्री अपने पति सत्यवान से इतना प्यार करती थी कि जब यमराज उसकी आत्मा को अपने साथ ले गए तो वह बहुत दुखी हुई और यमराज के पीछे पीछे चलने लगी। उसने यमराज से अपने पति की आत्मा को वापस करने का अनुरोध किया। वह लगातार यमराज से अनुरोध करती रही और यह तीन दिनों तक जारी रहा। उसके बाद भगवान यमराज ने आखिरकार उसकी विनती मान ली और सत्यवान को जीवन दान दे दिया। अब जान लेते हैं ज्येष्ठ पूर्णिमा के महत्व के बारे में। ज्येष्ठ पूर्णिमा का महत्व यह माना जाता है कि इस दिन विवाहित महिलाएं अपने पति की लंबी आयु और सुखमय वैवाहिक जीवन के लिए व्रत रखती है। यह भी माना जाता है कि अगर विवाहित महिलाएं पवित्र गंगा में डुबकी लगाती है और ज्येष्ठ पूर्णिमा की पूजा करती है तो उनकी पेशेवर और व्यक्तिगत इच्छाएं पूरी होती है। ज्येष्ठ पूर्णिमा की पूजा करने से महिला और उसके परिवार की सुख शांति और सफलता मिलती है, साथ ही उसके पति की लंबी उम्र का आशीर्वाद भी मिलता है। हर माह शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि के अगले दिन पूर्णिमा मनाई जाती है, इसलिए जून महीने में ज्येष्ठ पूर्णिमा 22 जून को मनाई जाएगी। इस दिन पूजा, जप तप और दान पुण्य किया जाता है, साथ ही श्री सत्यनारायण देव की पूजा की जाती है। पूर्णिमा तिथि पर जगत के पालनहार भगवान विष्णु एवं धन की देवी मां लक्ष्मी की पूजा करने से साधक की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है।
साथ ही आय, सुख, सौभाग्य, यश और कृति में वृद्धि होती है। इस अवसर पर चंद्रदेव की भी पूजा की जाती है। साथ ही संध्या काल में चावल की खीर भगवान शिव को भोग में अर्पित किया जाता है। ज्येष्ठ पूर्णिमा पर एक साथ कई मंगलकारी शुभ योग बन रहे हैं। इन योग में भगवान विष्णु एवं मां लक्ष्मी की पूजा करने से साधक को अच्छे फल की प्राप्ति होती है। आइए जानते हैं कब है ज्येष्ठ पूर्णिमा। ज्येष्ठ माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि 21 जून को सुबह सात बजकर इकतीस मिनट पर शुरू होगी और अगले दिन यानी 22 जून को सुबह छह बजकर सैंतीस मिनट पर समाप्त होगी। अतः 21 जून को Purnima vrat रखा जाएगा। वही 22 जून को ज्येष्ठ पूर्णिमा है। इस दिन स्नान दान किया जाएगा, साथ ही श्री सत्यनारायण की पूजा की जाएगी। अब जान लेते हैं ज्येष्ठ पूर्णिमा के दिन करने वाले कुछ खास और विशेष उपायों के बारे में। ज्येष्ठ पूर्णिमा के दिन गंगा या फिर किसी पवित्र नदी में स्नान करें। इसके बाद किसी ब्राह्मण को चंद्रमा से जुड़ी चीजें जैसे सफेद वस्त्र, शक्कर, चावल, दही या फिर चांदी का दान करना चाहिए। माना जाता है कि ऐसा करने से कुंडली में चंद्रमा की स्थिति मजबूत होती है और जीवन में सुख समृद्धि बनी रहती है। ज्येष्ठ पूर्णिमा के दिन मां लक्ष्मी की पूजा के दौरान उन्हें ग्यारह कौड़ियां अर्पित करें और हल्दी का तिलक लगाएं। अगले दिन इन कौड़ियों को एक लाल रंग के कपड़े में बांधकर धन के स्थान या फिर अपनी तिजोरी में रख दें। ऐसा करने से धन की कमी का सामना नहीं करना पड़ता। मित्रों, यह जानकारी आपको कैसा लगा? अगर यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके एक लाइक जरूर करना। धन्यवाद।